7,30,000 रुपे की स्पेलिंग क्या होती है और 7,30,000 रुपे को चेक पर लिखने का सही तरीका क्या होता है यह हम आज इस वीडियो में सीखेंगे 7,30,000 रुपे को English में हम 7,30,000 रुपीज गयते हैं और अगर हम account पे check देना चाते हैं तो check के सबसे उपर corner में हम account पे only लिखेंगे फिर जहाँ पर pay ABC name लिखा हुआ है वहाँ पर आप उस person या company का name लिखेंगे जिसे आप check देना चाते हैं नीचे आप लिखेंगे 7,30,000 रुपीज और इसकी spelling होती है और उसके नीचे 7,30,000 रुपे मातर लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप Hindi या English किसी एक भाशा में ही check परें और आइटेंट साइट में जो box दिया हुआ है उसमें 7,30,000 रुपे को अंको में लिखना है जिसके लिखने का तरीका है 7, 3, फिर 4 बार आपको 0 लगानी है और नीचे जहां आपका नाम लिखा है वहां उस नाम से उपर आपको अपने signature करने होते हैं ऐसे ही और वीडियोस देखते रहने के लिए हमारी चैनल को सिब्सक्राइब करें अगर आपको हमारा पर्यास पसंद आया है तो हमारी वीडियोस को लाइक करें आपकी लाइक हमारे लिए बहुत माइने रखते हैं